संसदीय लोकतंत्र एवं प्रशिक्षण शोध संस्थान प्राइड प्राइड वो संस्थान है जो देश और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संसद की प्रक्रियाओं, नियमों की जानकारी देने का काम करता है। भारत की संसद विश्व के विभिन्न देशों के संसद सदस्यों को, वहां के अधि, अधिकारियों को और विशेष रूप से भारत के प्रशिक्षण प्राप्त करने वाले अधिकारी, कर्मचारी और विभिन्न संस्थाओं के लोगों को प्रशिक्षण देने का काम करती है। भारत की संसद दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। हमारी विशालता, विविधता भिन्न है, जो यहां भी झलकती है कि लक्षद्वीप से भी हमारा एक नौजवान आज जीएसटी कस्टम की राजस्व सेवा के अधिकारी के रूप में देश और राष्ट्र की सेवा करने का काम करें। आप सब पर एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है। देश के अप्रत्यक्ष टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्सेज, जीएसटी हो, कस्टम हो, हमारे यहां टैक्स की जो दो प्रणाली है उस प्रणाली में डायरेक्ट टैक्सेज, इनडायरेक्ट टैक्सेज, लेकिन अब इनडायरेक्ट टैक्सेज का भी बड़ा महत्व बन गया है। दुनिया के अंदर बदलते परिप्रेक्ष्य में भारत की संसद ने एक देश एक टैक्स प्रणाली जीएसटी की शुरुआत की। इसका विधेयक भी भारत की संसद से पारित हुआ और आज हम कह सकते हैं कि इसके पीछे मकसद ये था कि एक देश एक टैक्स हो, ताकि टैक्स में सरलता हो, नियमों में एकरूपता हो, नीतियों में एकरूपता हो और टैक्स देने वाले में विश्वास और भरोसा बढ़े। हम सब राजस्व सेवा के अधिकारी हैं। हमारी बहुत बड़ी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है, क्योंकि जो आप राजस्व इकट्ठा करते हैं उससे देश के आर्थिक सामाजिक जीवन में परिवर्तन आता है। इस 75 वर्ष की लोकतंत्र की यात्रा में हमने हमारे बजट को आज 41 लाख करोड़ से ज्यादा का बजट देकर देश में सामाजिक आर्थिक परिवर्तन का एक नया युग शुरू किया है। हमने इंफ्रास्ट्रक्चर के रूप में, हमने बुनियादी सुविधाओं के रूप में और बदलते परिप्रेक्ष्य के अंदर आर्थिक डेस्टिनेशन भारत बने, इसके लिए टैक्स नीतियों के अंदर सरलता, सुविधाजनक और पारदर्शिता लाने का काम किया है। आप सब नौजवान हो, आप तीन दिन तक यहाँ की संसद की प्रक्रियाओं, नियमों की जानकारी प्राप्त करेंगे। आप आजादी के पहले, आजादी के बाद यहाँ पर जब संसद की लाइब्रेरी में जाएंगे तो समय-समय पर टैक्स नीतियों के अंदर, पॉलिसीज के अंदर, रूल्स के अंदर जो परिवर्तन हुए हैं उसका अध्ययन करेंगे। क्या-क्या इनडायरेक्ट टैक्सेस के अंदर आजादी के बाद कब-कब क्या-क्या परिवर्तन हुए, उन परिवर्तनों के पीछे क्या मकसद रहा, क्या उद्देश्य रहा, सरकार का क्या उद्देश्य रहा, और डिबेट और जो चर्चा हुई उसका सारांश आप पढ़ेंगे तो आपके मन मस्तिष्क में क्लैरिटी आएगी कि उस समय उस कानून बनाने का क्या मकसद था, आज उस कानून बनाने का क्या मकसद है। हर सरकार ने टैक्स प्रणाली के अंदर पारदर्शिता है, जवाबदेही हो और टैक्स देने वालों का विश्वास भरोसा बढ़े। आज के वर्तमान परिप्रेक्ष्य के अंदर जब दुनिया के अंदर हर देश आर्थिक रूप से ग्रोथ करने की दिशा की ओर काम कर रहे हैं, हर चाहते हैं, हर देश चाहता मेरा देश आर्थिक डेस्टिनेशन का बने, उद्योग लगे, इंडस्ट्री लगे, व्यापार लगे, पर्यटन, टूरिज्म, अन्य कई सेक्टर के अंदर अलग-अलग देश बेहतर टैक्स प्रणाली को लाने का काम कर रहे हैं। उस समय क्योंकि भारत की विशालता, विविधता भिन्न है, हमने भी दुनिया के अंदर एक बेस्ट टैक्स प्रणाली को लाने का काम किया है। आज हमें गर्व है, सबसे ज्यादा डायरेक्ट टैक्सेज के अंदर कमी, इनडायरेक्ट टैक्सेज के अंदर भी सबसे नीचे का स्लैब रखकर जो आम व्यक्ति की जरूरत की वस्तुएं हैं, जो दिन प्रतिदिन की वस्तुएं हैं, उसमें समय-समय पर संसद में चर्चा संवाद कर कर, स्टेक होल्डरों से चर्चा कर कर किस तरीके से टैक्स स्लैब के अंदर परिवर्तन करें, उसके लिए आप देखेंगे जीएसटी के अंदर जब जीएसटी कानून लाया उसके बाद कितने परिवर्तन आए, कितने रूल्स में परिवर्तन आए। दो चीजें समझनी पड़ेगी। एक होता है जो विधेयक पास होता है वो संसद में होता है, रूल्स बनाने का काम डिपार्टमेंट करता है, इसलिए रूल्स बनाने का काम भी इतना महत्वपूर्ण है। इसलिए जो विधेयक पारित हुआ उसकी मंशा के अनुसार रूल्स बने नहीं बने, इसको देखना समझना। और क्योंकि आप भविष्य के वह नेतृत्व करना है जिनको टेक्नोलॉजी का ज्ञान है, जो टेक्नोलॉजी से टैक्स में पारदर्शिता लाना चाहते हैं, टैक्स देने वालों का विश्वास भरोसा बढ़ाना चाहते हैं। क्योंकि जीएसटी के बाद विभिन्न विसंगतियां रही, इन विसंगतियों को दूर करा, व्यापारियों से चर्चा की, टैक्स देने वाले अन्य स्टेट होल्डरों से चर्चा की और उसको बेहतर बनाने के लिए। लेकिन आज भी बहुत परिवर्तन करने की आवश्यकता है। उस समय जब आप अधिकारी के रूप में जाएंगे, आप चाहे छोटे अधिकारी हों, लेकिन हर व्यक्ति का सुझाव महत्वपूर्ण होता है। आप जब टैक्स प्रणाली के अंदर विधेयक लाने में, रूल्स बनाने में अपने महत्वपूर्ण सुझाव देंगे, अपने अधिकारियों को देंगे, समय पे समय सरकार को भी देंगे, ताकि हम दुनिया के अंदर, भारत के अंदर टैक्स प्रणाली को पारदर्शिता बना सकें, जवाबदेही बना सकें और टैक्स देने वालों का विश्वास भरोसा बना रखें। हमारे देश के अंदर जो सबसे बड़ी आवश्यकता है वह आवश्यकता है टैक्स देने वालों का विश्वास भरोसा। अगर नियमों की जानकारी नहीं है तो समय समय पर उनको नियमों की जानकारी, कोई टैक्स एविजेशन बचाने का काम करता है जानबूझकर, कुछ नियमों की जानकारी के अभाव में, तो हमें समझना पड़ेगा कि जो देने वाला, टैक्स देने वाला व्यक्ति है, अगर वह नियमों की जानकारी के अभाव के कारण कर रहा है तो हम उसको जानकारी देंगे। अगर वो टैक्स की चोरी करना चाहता है तो उस दिशा में काम करना पड़े। इसलिए एक सजग प्रहरी के रूप में सिविल सेवक मतलब जनता का सेवक, जनता का सेवक का क्या-क्या दायित्व होना चाहिए। मेंबर ऑफ Parliament जनता का सेवक होता है, जनता की बातों को सुनता है, उनकी बुनियादों को सुनता है और संसद में अपनी बातों को, उनकी अपेक्षा आकांक्षाओं को रखता है। आपका डायरेक्ट व्यापारियों से, उद्योगपतियों से, सर्विस टैक्स के लोगों से कांटेक्ट रहेगा। आप उनकी बात को सुनेंगे और उनकी नीतियां, पॉलिसी, कानून की जानकारी देंगे। मुझे आशा है कि आपका तीन दिन का ये प्रशिक्षण शिविर आपके जीवन में बहुत महत्वपूर्ण होगा। जितनी आप इस यहाँ पर अध्ययन प्रशिक्षण प्राप्त करेंगे, आपके जीवन में उतनी क्लैरिटी रहेगी आपकी सेवाओं के रूप में। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद कि आप यहाँ पर आए और तीन दिन तक मुझे आशा है आप लाइब्रेरी और विभिन्न विशेषों के विचारों को सुनेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।